हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी game FIDE Grand Swiss women section के फर्स्ट राउंड में है। भारत की Shri B Savitha का मुकाबला Israeli women chess master Marsel Efroimski से था। ई फोर के साथ यहाँ Savitha ने शुरू किया। सिसिलियन डिफेंस का रिप्लाई यहाँ मार्शल ने दिया। Knight F three, knight C six D four, C takes D four, knight takes D four, then हुआ जी सिक्स। सिसिलियन ड्रैगन में वेरिएशन होगा transpose, knight C three, then bishop आया जी सेवन स्क्वायर पर, नाइट पर प्रेशर है तो बिशप ई थ्री से इसका डिफेंस किया गया। Knight F six, then bishop आया सी फोर स्क्वायर पर और इसके बाद यहाँ ब्लैक का आया कैसल, देन हुआ एफ थ्री, तो क्वीन आई बी सिक्स स्क्वायर पर और डायरेक्टली यहाँ इस बी टू पॉन पर अटैक है। क्या डिफेंस हो सकता है? पहला डिफेंस है बिशप को वापस, अ, बी थ्री स्क्वायर पर लेकर आना, लेकिन प्रॉब्लम बढ़ जाती है यहाँ इस डी फोर नाइट के साथ। ड्रैगन वेरिएशन में यही होता है क्योंकि यहाँ नाइट एक्स ई फोर शायद किया जा सकता है, एक एक्स्ट्रा पॉन मिलता है। क्यों ऐसा प्रॉब्लम में आती है गेम? क्योंकि यहाँ आप इस मूव को देख सकते हैं, नाइट डी फाइव जैसा मूव, लेकिन अब वाइट ज़रूर चल सकता है। ऐसा करने के बाद पहले तो बनेगी एक चेक, मान लो क्वीन से एक चेक आई भी, देन सी थ्री हो जाएगा। उसके बाद मेटल एक्सचेंज किया जा सकता है और सेंटर में जो नाइट है उस पर डिफेंस अच्छा खासा बरकरार रहेगा। Bishop takes D four, bishop takes D four, लेकिन इस गेम को कुल मिलाकर हम इक्वलाइजर की तरफ ही मानी जाएगी। चलते हैं एक्चुअल गेम पर। यहाँ खेला गया रुक बी वन। रुक बी वन भी एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। क्वीन आई सी फाइव स्क्वायर पर बिशप पर अटैक बना, बिशप चला गया वापस ई टू स्क्वायर पर और अब प्रेशर बनाया जा सकता है यहाँ, तो वही काम किया गया। Knight G four, knight sacrifice, F takes G four फायदा, जी फाइव में पॉन्स डबल हो चुके हैं। Bishop takes D four, bishop takes D four, knight takes D four, तो क्वीन आई डी टू स्क्वायर पर और क्वीन के डी थ्री स्क्वायर पर आने के बाद खेला गया ए फाइव का मूव। रुक आया डी वन स्क्वायर पर और यहाँ इस नाइट पर प्रेशर तो बन चुका है। ई फाइव से इसका डिफेंस हुआ, देन रुक आया डी टू स्क्वायर पर, D six, then knight D five और नाइट काफ़ी अच्छे अटैकिंग मोड में जा चुका है। बहुत स्ट्रॉन्ग चेक से है। खैर उसके अपने देखेंगे क्या होगा क्या नहीं होगा। वहाँ से बिशप आया ई सिक्स स्क्वायर पर, उसी नाइट पर प्रेशर बन चुका है। सी थ्री, यहाँ पहले नाइट को हटाओ, knight takes E two, queen takes E two, then हुआ F five, removing the defender exactly, not exactly, G takes F five, bishop पर attack, G takes F five, then queen गई ई थ्री स्क्वायर पर। क्वीन एक्शन आस्किंग है, अदरवाइज आपको ये चेक नजर आ गई होगी। क्वीन टेक्स ई थ्री, वो भी चेक के साथ, knight takes E three, F takes E four, extra pawn मिला नहीं, रुक टेक्स डी सिक्स, बल्कि ई फाइव में पॉन्स यहाँ ब्लैक के डबल हो चुके हैं। बिशप पर अटैक बनाए, बिशप गया ए टू स्क्वायर पर तो king E two, king E two का मूव, चलिए नाइट पर डिफेंस भी जरूरी है। ए फोर देन रुक आया बी सिक्स स्क्वायर पर, बी सेवन पॉन पर अटैक है, डिफेंस बिल्कुल हो सकता है, लेकिन बिशप बी थ्री पहले यहाँ पर किया गया। रुक आया बी फोर स्क्वायर पर, सेंटर के पॉन को एलिमिनेट करना मेरे ख्याल से वाकई स्ट्रेटजी भी सही है, ज़रूरी भी है। रुक एफ फोर ब्लैक ने किया, टेम्परेरी डिफेंस है क्योंकि जी पॉन आगे पुश होने के बाद यहाँ मार्शल को अपने इस रुक को हटाना ही होगा। तो ये रुक गया एफ थ्री स्क्वायर पर और इसके बाद यहाँ ई फोर पॉन जा चुका है, rook takes E four, rook at A goes to F eight, rooks की बैटरी तैयार हुई और अगले मूव में एक चेक देकर बी टू पॉन को लेने की तैयारी है और ब्लैक के पास इनफ अपॉर्चुनिटी होगी कि वो इस पासर को प्रमोटिंग स्क्वायर तक पहुंचा पाए। तो पहले ही वाइट ने अपने किंग को ले लिया ई वन स्क्वायर पर और अब ब्लैक का ई फाइव पॉन ऑलरेडी खतरे में है ही। खैर ब्लैक ने अपने रुक को लिया एफ टू स्क्वायर पर, देन रुक गया एफ वन स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर डेफिनेटली मार्शल को अपने रुक एक्सचेंज कर लेने चाहिए थे, rook takes F one check, knight takes F one और उसके बाद rook E eight. Problem would be solve, काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाती। यहाँ से प्रॉब्लम ब्लैक की प्रॉब्लम होती कि उसका पॉन स्ट्रक्चर काफ़ी cramped kind of a thing है यार, लेकिन फिर भी उसके बाद फाइट बैक के चांसेस थे। लेकिन रुक टेक्स बी टू का ओवर एम्बिशियस मूव चलने के बाद can you imagine it friends, इतनी बड़ी गलती एट दैट लेवल। यहाँ मार्शल कोई छोटी खिलाड़ी नहीं है, उनकी रेटिंग 2447 है। उन्होंने यहाँ एक एक्स्ट्रा पॉन लिया जिसकी ज़रूरत भी नहीं थी, क्योंकि Savitha का लास्ट मूव बना जिससे उनकी गलती का एहसास यहाँ मार्शल को ज़रूर हुआ होगा। उन्होंने यहाँ किया रुक जी फोर चेक और यहाँ इस मूव के बाद Marsel Efroimski को रिजाइन करना पड़ गया। रेजिग्नेशन का रीजन किंग के जाने के लिए कौन सा स्क्वायर बचा है, H eight only, rook takes F eight check, क्या लगेगा, चलिए बिशप बीच में लगा देते हैं, रुक टेक्स जी एट चेक और वो मेट। फ्रेंड्स बहुत ही स्टूपिड मिस्टेक थी लास्ट में आकर, from here rook G four check जब करने का मौका यहाँ वाइट को मिला। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है FIDE grand Swiss women section की गेम आप सभी लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.